आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, welcome to Doubtnut. इस क्वेश्चन में पूछ रहा है desktop and personal computer are also known as. First option दिया है सुपर कंप्यूटर, सेकंड ऑप्शन दिया है सर्वर्स, थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है मेनफ्रेम पेरिफेरल इक्विपमेंट और फोर्थ ऑप्शन दिया हुआ है माइक्रो कंप्यूटर। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं सुपर कंप्यूटर जो रहता है ये तो गीगा गीगा हर्ट्ज में काम करता है, ठीक है, गीगा बाइट में, सॉरी गीगा हर्ट्ज नहीं गीगा बाइट में, ठीक है। तो इसका जो पावर होता है ये बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये तो सुपर, ये सुपर कंप्यूटर तो personal computer होगा नहीं, ठीक है। अब आते हैं सर्वर पे। सर्वर में क्या रहता है कि सर्वर जो रहता है वेब ब्राउजिंग जब हम लोग करते हैं, ठीक है, तो जहाँ से डेटा जो कर, कोई भी कंप्यूटर डेटा कलेक्ट करता है, ठीक है, जैसे नेट जिसको बोलते हैं हम लोग, तो उसको बोलते हैं हम लोग सर्वर। जहाँ से इंटरनेट से हम लोग एक्सेस करते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर, तो उसको बोलते हैं हम लोग सर्वर। मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है कि मेन फ्रेम कंप्यूटर का मतलब सेंस ऐसा हो गया कि जैसे मान लो कि लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है ना, जैसे जिसको लैन बोलते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, जिसमें कि एक से ज़्यादा कंप्यूटर जो रहते हैं वो एक, एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, तो उसको मेन फ्रेम कंप्यूटर बोलते हैं। तो उसका पेरिफेरल इक्विपमेंट ये तो होगा नहीं, Desktop और personal computer. तो लास्ट में बचा क्या, माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर जो डिफाइन होता है बस यही होता है कि उसके पास एक क्या होना चाहिए, उसके पास होना चाहिए एक माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। तो यही होता है माइक्रो कंप्यूटर। जो इसमें personal computer या Desktop जो रहता है उसमें एक प्रोसेसर लगी हुई रहती है, जिससे कि कोई भी अगर इंस्ट्रक्शन जो रहता है उसको वो एग्जीक्यूट करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, desktop and personal computer are also known as micro computer. That means fourth one is the right answer of this question. Thank.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।